नमस्कार। आज हम पारिवारिक जीवन चक्र में एक सामाजिक कार्यकर्ता की क्या भूमिकाएँ होती हैं, इसके बारे में चर्चा करेंगे। देखिए, सबसे पहला तो है विवाह के संबंध में परामर्श देना। विवाह के संबंध में मतलब विवाह से पूर्व भी और विवाह के बाद भी। परिवार में अक्सर क्या होता है कि जो पत्नी पत्नी होती है उसका एडजस्टमेंट नहीं हो पाती है वो परिवार के साथ। तो परिवार के जो फैमिली मेंबर्स हैं उनके वो एक दूसरे के साथ एडजस्ट हो पाएँ, उसके बारे में समाज कार्यकर्ता काम करता है। विवाह से संबंधित जागरूकता करने के लिए, तो ये विवाह से पूर्व और विवाह के बाद परामर्श देना। फिर है स्वास्थ्य संबंधी जागरूकता। एक सामाजिक कार्यकर्ता स्वास्थ्य संबंधी ज्ञान और उसका प्रचार करता है, जिससे जैसे कि पोषक, पोषण आहार के प्रति लोगों को जागरूक करना, महिलाओं को जागरूक करना। जैसे महिलाओं में एनीमिया की शिकार होती हैं, कुपोषण की शिकार होती हैं, जैसे प्रेग्नेंट है लेडीज़, उसको पोषण आहार के प्रति जागरूक करना। तो ये जो है, ये सारी चीज़ें एक सामाजिक कार्यकर्ता करता है कि लोगों को, महिलाओं को, बच्चों को, पुरुषों को, वृद्धों को स्वास्थ्य के प्रति जागरूक करता है। युवाओं को कैरियर सिलेक्ट करने में लक्ष्य निर्धारित करता है, उनको अचीव करने के लिए उनको मोटिवेट करता है। किसी व्यक्ति के लिए क्या सही है, कौन से लक्ष्य सही नहीं होंगे, ये भी निर्धारित करने के लिए उनके मदद करता है। तो एक कैरियर के विकास के लिए, उनको अचीव करने के लिए गोल्स को, उसके प्रति व्यक्ति को जागरूक करता है और उनकी मदद करता है। एक सामाजिक कार्यकर्ता परिवार के बीच एक दूसरे से जो रिलेशनशिप होता है उनको डेवलप करता है, उनको मजबूत बनाने के लिए प्रयास करता है। हमारा भारत देश पुरुष प्रधान देश है। यहाँ बालक और बालिकाओं में अंतर किया जाता है, बालकों को अधिक प्राथमिकता दी जाती है। तो एक सामाजिक कार्यकर्ता बालिकाओं के प्रति जो विरुद्ध जो व्यवहार किया जाता है उसमें के प्रति जागरूकता लाने के लिए प्रयत्न करता है। जैसे शिक्षा के क्षेत्र में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में, यहाँ तक कि जन्म में भी बालिकाओं के साथ अंतर किया जाता है। तो वो जो समा एक सामाजिक कार्यकर्ता उस स्थिति को दूर करने का प्रयास करता है।
भारत के आर्थिक सर्वेक्षण में भी यह बात की पुष्टि की गई है कि बालिकाओं के साथ भेदभाव किया जाता है। तो हमें इस दिशा में काम करने की आवश्यकता है और एक सोशल वर्कर का बालिकाओं को उनका अधिकार दिलाने में जो भेदभाव किया जाता है उसको दूर करने में बहुत इम्पोर्टेंट रोल होता है। एक सामाजिक कार्यकर्ता वृद्धावस्था में परामर्श के लिए भी उसकी बहुत इम्पोर्टेंट भूमिका होती है, क्योंकि वृद्धावस्था में व्यक्ति को बहुत सारी समस्याएँ घेर लेती हैं, जैसे स्वास्थ्य की समस्या, आर्थिक समस्या, मानसिक समस्या, अकेलापन। तो वो बहुत सारी समस्याओं से जूझता है। उस समय एक सामाजिक कार्यकर्ता वृद्धावस्था में उनको मानसिक तनाव को दूर करने के लिए, उनकी शारीरिक प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए, उनको अकेलापन दूर करने के लिए बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है।